भक्ती का मतलब है खुद को ध्वस्त करने का साधन एक साधन जिससे आपके एरादे आपकी कल पनाएं और आपके सपने ध्वस्त हो जाएं जिससे आप एक छोटे से प्राणी ना होकर या इस स्रिष्टी में एक बेनाम छोटे से प्राणी ना होकर खुद ईश्वर के हाथ बन जाएं भक्ती कोई सौदा नहीं है जो आप करते हैं भक्ती के नाम पर बहुत से सौदे हो रहे हैं सौदे बाज और भक्त दो अलग-अलग लोग होते हैं एक का संबंद बाजार से होता है दूसरे का इश्वर से ये दो पूरी तरह से अलग शेत्र हैं आपको ये समझना होगा कि जैसे ही आप सौदा करने बैठते हैं तो सौदे का धर्म है कि आपको दूसरे से ज्यादा स्मार्ट होने की पूरी कोशिश करनी है नहीं, क्या आप एक नुकसान वाला सौदा करना चाहेंगे जब आप सौदा करने बैठते हैं तो आप दूसरे से ज्यादा स्मार्ट होना चाहते हैं पर अगर आप ईश्वर के साथ ये रवाया अपनाएंगे तो शुरू करने के पहले ही हार जाएंगे आप अस्तित्व के साथ ऐसे बैठें अपने गुरू के साथ ऐसे बैठें तो आप शुरू करने से पहले ही हार गए आपको दोड़ने की जरूरत नहीं है आप वैसे ही हार चुके हैं आप जीत नहीं सकते क्योंकि सबसे बुनियादी उदेश यही हार चुका है अब क्या करें? तो भक्ती की जबरदस शक्ती को मत गवाईए इसलिए क्योंकि आपके दिमाग में एक बेवकूफ भरा सौदा है आप क्या मांग सकते हैं? आप सृष्टी और सृष्टा से किस तरह का सौदा कर सकते हैं? सिर्फ मूर्खता भरा सौदा क्योंकि आप नहीं जानते कि सृष्टी में क्या संभावनाए मौजूद हैं आप बस वो छोटी सी बेकार सी चीज़े जानते हैं जिनका आपने जीवन में अनुभव किया है। अगर, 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 आप एक उर्जा के संपर्क में हों, कम से कम एक उर्जा की मौजूदगी में हों, जो सृष्टी का स्रोत है, और आप मांगे कि मुझे एक नौकरी चाहिए, मैं शादी करना चाहता हूं, तो ये बेवकूफी की हद है। आप नहीं जानते कि क्या संभावनाए हैं, क्या ये सबसे अच्छा नहीं होगा कि आप कहें, मेरे साथ आप जो चाहे कीजिए। अगर आप संपर्क में आ गए, तो क्या ये सबसे अच्छा नहीं होगा कि स्रिष्टी के स्रोत पर छोड़ दें। मेरे साथ आप जो चाहे कीजिए। नहीं नहीं, मुझे नौकरी चाहिए, मुझे ज्यादा तन्खा चाहिए, मुझे प्रमोशन चाहिए। हे भगवान, खुद के साथ ऐसा मत कीजिए। अगर कभी भी आप किसी ऐसी चीज के संपर्क में आते हैं, जो आप से बड़ी लगती है, किसी भी रूप में, तब आपको सौदा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, बस चुप रहिए, बस ये देखिए कि ग्रहन कैसे कर सकते हैं, यही भक्ती है, याने आप समझते हैं, कि इश्वर का हाथ बनना, सौदा करने से कहीं बड़ी संभावना है, चाहे वो सौदा आपके दिमाग में कितना भी बड़ा दिखाई दे, सौदे ही सौदे हमेशा हो रहे हैं, हर जगा, जीवन और मृत्यों में भी सौदे ही चल रहे हैं, सौदों से भक्ती तक आना, एक रूपांत्रन है, यह ऐसा है, जैसे मैं अगर आपको कच्रा दूँ, तो क्या आप मुझे कुछ खुश्बुदार और सुन्दर देंगे, नहीं, अगर मैं आपको कच्रा दूँ, तो आप मुझे ज्यादा कच्रा देना चाहेंगे, लेकिन प्लीज देखिए कि इस रिष्टी कैसे काम करती है, अगर आप इस पेड को कच्रा देते हैं, तो ये आपको फूल देता है, है ना, इश्वर का यही तरीका है, अगर आप, अगर आप वाकई में एक भक्त बन जाएं, तो आप इश्वर के हाथ बन जाएंगे, और फिर सब ऐसा ही होगा, आपकी और जो भी फेंका जाता है, वो पोशन देगा, आपके मार्ग में जो भी आएगा, वो आपके लिए सुन्दर होगा, क्योंकि जो भी आता है, आपको पता है, उसे एक सुन्दर रूप कैसे दिया जाए, यही भक्ती है, सौदा मतलब, आपको फूल चाहिएं, आप कच्रा किसी और को देना चाहते हैं, अगर आप वैसा सौदा करें, तो उसके बाद, आप अलग हो जाएंगे है ना, आप लोगों के किसी भी ग्रूप से अलग हो जाएंगे, यह आखिर में आप सौश्टी के चलने के तरीके से ही अलग हो जाएंगे, जब हम कहते हैं योग, तो हम मिलन की बात करते हैं, मिलन का मतलब, आप यहां एक अलग प्राणी के रूप में नहीं हैं, आप यहां इश्वर के हिस्से के रूप में हैं, आप सौश्टी और सौश्टा के एक हिस्से के रूप में मौजूद हैं, यानि आप हर चीज के साथ एक हो गए हैं, यानि आप एक छोटे से रेंगने वाले प्राणी नहीं हैं, जो सिर्फ अपने ही काम करता रहता है, लेकिन वो पूरा विचार, आजादी के बारे में नासमझी भरी सोच ये है, कि आप अपनी मर्जी से काम करना चाहते हैं हैंना, एक गलत विचार, एक गलत रवय्य, एक गलत भावना, जहर से भी कई ज्यादा नुकसान पहुँचा सकती है, तो इसी लिए असतोमा सदगमया, असतोमा सदगुरु मैं ये बोल चुका हूँ, नहीं नहीं आपको जीवन के हर पल में ये बोलना होगा, जीवन के हर पल में यही यात्रा है, कि आप जूट से सत्य की और बढ़ रहे हैं, वरना, जो सच नहीं हैं, उसे आपके मन में सच दिखाया जा सकता है, जब आप अपने मन में जूट को सच मान लेते हैं, तब वो जूट आपके होने के तरीके में ही जहर घोल देगा, और फिर आप सोचेंगे, कि दुख आपको ढूनते हुए क्यूं आ रहे हैं, दुख तो आएंगे ही, और क्या होगा, अगर दुख नहीं आते, तो उसका मतलब है मेरा जीवन असफल है, दुख आने चाहिए, अगर आप गलत काम कर रहे हैं, है ना, कोई बहुत ही ध्यान से पेड़ पर चढ़ा, एक मूर्ख ने तेजी से चढ़ने की कोशिश की और गिर गया, अगर उसे कुछ नहीं होता, तो जिसमें उपर चढ़ने वाले का कौशल है, वो मूर्ख है, है ना, हाँ या ना, नहीं, ऐसा ही है, है ना, जिसने ध्यान दिया है, जिसने जरूरी कौशल पाने पर ध्यान दिया है, किसी चीज को सही तरीके से करने के लिए, अगर वो और एक मूर्ख जिसने किसी चीज पर कोई ध्यान नहीं दिया है, दोनों एक ही नतीजा पाते हैं, तो जिसने सभी चीजों पर ध्यान दिया है, वो मूर्ख है, है ना? तो मैं वाकई दुख के खिलाफ नहीं हूँ. मेरी कामना है कि आप दुखी नहों, लेकिन अगर आप मूर्ख हैं और आप खुद के साथ बेवकूफी करना चाहते हैं, तो आपको दुख मिलना चाहिए. क्योंकि दुख हाएंगे, तभी आप बेवकूफी करना चोड़ेंगे. मान लेजिए, क्या आप देखते हैं कि अगर आपके शरीर में एक जख्म है, जो सूख रहा है, तो आप… हम? ऐसे करते हैं ना? ऐसे करते हैं ना? अगर आप गेहरे चले जाते हैं और दर्द होता है, तो आप रुख जाते हैं. मान लीजिए कि दर्द नहीं होता, तो आप अपनी आते बाहर निकाल लेते हैं. हाँ, खुद को कम मतां किये. अगर आपके शरीर में वाकई बिल्कुल दर्द नहों, तो यहाँ सत्संग में बैठे बैठे, आप जैसे चूइंगम खाते हैं, आप अपने फेपड़े बाहर निकाल लेते हैं. मुझे दिखाने के लिए कि आपके फेपड़े कितने बड़े हैं. हाँ, आप करेंगे. खुद को कम मत समझिए. खुद को बिल्कुल भी कम मत समझिए. अपनी बेवकूफी को कम मत समझिए. अगर कोई कुछ और कर रहा है, तो आप भी दिखावा करने के लिए अपनी आते निकाल कर. क्यूंकि अगर आप उसे पिन से भी छुएं, तो इतना दर्ध होता है, जहां भी दर्ध नहीं होता, आप पेड़ का दर्ध नहीं जानते, आप जानवर का दर्ध नहीं जानते, आप दूसरी चीज़ों का दर्ध नहीं जानते, आप उन सभी चीज़ों को काटते जा रहे ह है ना, सिर्फ यहीं दर्द होता है तो आप इसे बचा रहे हैं, तो ये ठीक है, आप अच्छा कर रहे हैं, कम से कम आप इतना तो जानते हैं, बस इसी का विस्तार करना है, बस यही है, अब क्यूंकि आप इसका दर्द जानते हैं, तो आप इसे अच्छे से रख रहे हैं, अगर आप स्रिष्टी के दर्द को जाने तो आप हर चीज को अच्छे से रखेंगे है न। योग का यही मतलब है, मिलन, यानि हर चीज आपका एक हिस्सा बन गई है, और भक्ती वो आयाम है जो आपके और दूसरी चीजों के बीच की सीमा को बहुत आसानी से मिटा देता झाले है।